हेलो बच्चों एसआईसी के ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज हम क्लास ट्वेल्थ साहित्यिक हिंदी के अंतर्गत यह अगला पाठ पढ़ते हैं, जिसका नाम है महर्षि दयानंद। इसके पूर्व नए संशोधन के अनुसार दो पाठ आपके सिलेबस से निकाल दिया गया है, जिसका नाम क्रमशः जातक कथा और नृपति दिलीप है। यह पाठ केवल साहित्यिक हिंदी वालों के लिए है, अर्थात केवल आर्ट्स वाले बच्चे पढ़ेंगे। तो आइए इसका वाचन कार्य कर अनुवाद करते हैं। महर्षि दयानंद, यह पाठ के अनुसार, पूर्व पाठ के अनुसार सातवां पाठ है। सौराष्ट्र प्रांते टंकार नाम्नि ग्रामे श्री कर्षण तिवारी नामनो धनाढ्य औचित्य विप्र वर्षीयस्य धर्मपत्नी शिवस्य पार्वती भाद्रमासे नवम्या तिथौ गुरुवारे मूल नक्षत्रे एकाशीद्युत उत्तर अष्टादश शतक में अब्दे, अर्थात अठारह सौ इक्यासी वैक्रामदे पुत्र रत्नम अजनयत। इसका देखिए, सौराष्ट्र प्रांते, सौराष्ट्र प्रांत के टंकारा नाम ग्रामे, टंकारा नामक गांव में श्री कर्षण तिवारी धनाढ्य, तिवारी नामनो धनाढ्य, श्री कर्षण तिवारी नाम के एक धनी औचित्य विप्र वंशीयस्य, औचित्य माने ब्राह्मण वंश की धर्मपत्नी के गर्भ से शिवस्य पार्वती भाद्र मासे अमावस्या तिथौ नवम्या तिथौ, शिव और पार्वती के भाद भादों के महीने के नवमी तिथि को गुरुवासरे गुरुवार के दिन मूल नक्षत्र एकादश एकादशी उत्तर मूल नक्षत्र के एकादशी तिथि को हुआ था, जो उत्तर अष्टादश शतक में अब्दे माने एकादशी तिथि को अठारह सौ इक्यासवें विक्रम संवत में पुत्र रत्न हुआ। अर्थात एक वाक्य में इसका अनुवाद देखिए, सौराष्ट्र प्रांत के टंकारा नामक गांव में श्री कृष्ण नामक एक धनी ब्राह्मण थे, जिनके धर्मपत्नी के गर्भ से और शिव और पार्वती के आशीर्वाद से भादो महीने के नवमी तिथि को गुरुवार के मूल नक्षत्र में, माने नवमी तिथि को मूल नक्षत्र में गुरुवार के दिन एक ग्यारह तारीख को अठारह सौ इक्यासी विक्रम संवत में पुत्र रत्न में जन्म लिया।
जन्मतः दसवें दिने शिवं भजे भजे, भजेदयम इति बुद्ध्या पिता स्वसुतस्य मूल शंकर इति नाम अकरोत्। जन्मतः दसवें दिने, जन्म के दसवें दिन शिवम भजेवम, शिव का भजन हुआ इति बुद्ध्वा ऐसा सोचकर पिता स्वसुतस्य, पिता ने अपने पुत्र का मूल शंकर इति नाम अकरोत्, मूल शंकर नाम रखा। इसके बाद अष्टमे वर्ष, वर्षे अस्य उपनयनम अकरोत् और आठवें वर्ष में उन्होंने इनका उपनयन संस्कार कर दिया। उपनयन होता है जो जनेऊ संस्कार जिसको कहते हैं, तो जन्म से आठवें वर्ष के जब ये हुए तो इनका उपनयन संस्कार कर दिया गया। त्रयोदश वर्ष प्राप्ते अस्मे मूल शंकराय पिता शिवरात्रि व्रतम आचर्तुम अकथयत। जब ये त्रयोदश वर्ष माने तेईस वर्ष तेरह वर्ष के थे, तब अस्मे मूल शंकराय पिता, इनको मूल शंकर के पिता ने शिव शिवरात्रि व्रतम आचर्तुम अकथयत, शिवरात्रि का व्रत करने के लिए इनसे कहा। पितुः आज्ञा अनुसारम, पिता की आज्ञा के अनुसार मूल शंकर मूल शंकर ने सर्वमपि व्रत विधानम अकरोत्, व्रत के सभी विधान को इन्होंने किया। रात्रौ शिवालये स्वपित्रा समम सर्वान् निद्रितान् विलोक्य, रात्रौ मने रात्रि में, शिवालय मने शिवालय मने शिव के मंदिर में, स्वपित्रा समम अपने पिता के साथ, सर्वान निद्रितान विलोक्य सभी को सोते हुए देखकर, स्वयं जागितो अतिष्ठत, वह अपने जग करके अतिष्ठत माने बैठे हुए थे। और उस स्थिति में शिवस्य च ऊपरी, और इन्होंने शिव के ऊपर मुशिकः एकम स्थितः विचरन्तः दृष्ट्वा, एक चूहे को इधर उधर घूमते हुए, कहाँ? शिव के शिवलिंग के ऊपर एक चूहे को इधर उधर घूमते हुए देखकर शक्ति मानस सत्यम शिवम सुंदरम, शक्ति मानस भगवान शिव जो सत्य शिव और सुंदर हैं, लोक शंकरम संसार में जिसका नाम शंकर है, शंकरम साक्षात कर तुम हित निश्चितवान, माने ऐसे शंकर का साक्षात करने का इन्होंने अपने हृदय में निश्चय किया। माने उनके अनुसार जब वह जिस आस्था के साथ वो बैठ करके पूरी रात शिवलिंग को देख रहे थे, बाकी सभी लोग सो गए थे, तो उस पर एक चूहा इधर उधर घूम रहा था। उस चूहे को इधर उधर घूम कर घूमता हुआ देख करके उन्हें विश्वास हो गया कि निश्चित रूप से इसमें भगवान शंकर नहीं है। जिसको सत्य शिव और सुंदर कहा जाता है तो निश्चित रूप से इसमें भगवान शंकर नहीं है। और ऐसा सोच करके वह भगवान शंकर से साक्षात्कार करने के लिए अर्थात मिलने के लिए इन्होंने अपने हृदय में निश्चित किया। ततः प्रभृतेव शिवरात्रि उत्सवः ऋषि बोधिसत्वत इति नाम्ना श्री दयानंद अनुयायिनाम आर्य समाजिनाम मध्ये प्रसिद्धो अभूत। उसके बाद फिर उत्सव बोधसत्व इति नामना, उसके बाद जैसे मैंने ये, ये घटना हुई, उन्होंने हृदय में अपने निश्चित किया मैं भगवान शंकर से साक्षात्कार करूंगा। तब से ही लेकर शिवरात का, शिवरात्रि का जो उत्सव है ऋषि बो-, बोध उत्सव के नाम से श्री दयानंद के अनुयायी आर्य समाज के बीच में यह प्रस-, प्रसिद्ध हो गया। आर्य समाज के जो संस्थापक थे दयानंद सरस्वती, तो उनके अनुयायियों के बीच में इस उत्सव को किस नाम से जाना जाता है? ऋषि, ऋषि बोध उत्सव। अब अगला पैराग्राफ देखते हैं। यदा अयम खोडस देश वर्षीय आसीत्, जब ये सोलह वर्ष के थे, तदा, तदा अस्य कनियसी भगि-, भगिनी पीसूचिकया पंचतत्वम गता। तो इनकी कनियसी माने छोटी बहन, पीसूचिकया माने होता है हैजा, जिसमें उल्टी दस्त होता है, तो ऐसे हैजा रोग से पंचतत्वम गता माने मृत्यु को प्राप्त हो गई, अर्थात वह मर गई। वर्ष त्रयांतरम अंतरमस्य पित्रो, अ, पितृभ्यो अपि दिवंगतः। और तीन वर्ष के अंदर ही इनके पिता की भी मृत्यु हो गई। द्वयो अनयो मृत्युम दृष्ट्वा, ऐसे दोनों की मृत्यु को देख करके आसीद आसीदस्य मनसी मने इनको बहुत अधिक मन में कष्ट हुआ। कथम अहम कथम वायम लोका मृत्यु भयात मुक्तः, और मन में इन्होंने सोच लिया कि इस किस प्रकार संसार से मृत्यु के भय से मुक्ति पाया जा सकता है। श्यामित ऐसा सोच करके चिंतय चिंतन करके एव अस्य हृदय सहसैव वैराग प्रदीपः प्रज्वलितः। अचानक इनके हृदय में सोच करके कि संसार क्या है, भय से ग्रसित है, माने मृत्यु के भय से ग्रसित है, तो मृत्यु से किस प्रकार मुक्ति पाया जा सकता है, ऐसा सोच करके अचानक इनके हृदय में वैराग्य का दीपक जल उठा। एकस्मिन् दिवसे अंत अंतस्गते भगवती भास्कर मूल शंकरा गृहं त्यजत। एकस्मिन् दिवसे एक दिन अंतस्गते भगवती भास्कर भा, भास्वती माने भगवान भास्वत माने भगवान सूर्य के अस्त होने पर अर्थात रात्रि के समय में मूल शंकरा गृहम अत्यजत, मूल शंकर ने अपने घर को छोड़ दिया। सप्तदश वर्षाणि यावत्, सप्तदश वर्षाणि यावत् माने सत्रह वर्षों तक अमृत प्राप्त उपायम चिंतनम चिंतयत, अमरता के उपाय प्राप्त करने की चिंतन लेकर के मूल शंकरा ग्रामात ग्रामम, मूल शंकर ने गांव से गांव, नगरात नगरम, नगर से नगर, बनात बनम, वन से वन, पर्वतान पर्वतम भ्रमयत, पर्वतों से पर्वतों पर भ्रमण किया। परम न अवंदितराम तृप्तिम, लेकिन इन्हें नाव अंतरताम तितराम, माने इन्हें संतुष्टि नहीं मिली, तृप्त नहीं हुए, आ, चाहे चाहिए कहेंगे कि इनके इनकी जो खोज हुई वहाँ समाप्त नहीं हुई। अनेकेभ्यो विदिभ्यः व्याकरण व्याद वेदांत आदीनि शास्त्राणि योग विद्याश्च अशिक्षत। अनेक विद्वान व्याकरण आदि वेद वेदांतों और शास्त्रों तथा योग की शिक्षा इन्होंने लिया। नर्मदा तटे च पूर्ण सर, पूर्णानंद सरस्वती नामनः सन्यासिनः सकाशात् संन्यासं गृहीतवान्। और नर्मदा तटी तट पर पूर्णानंद सरस्वती नाम के संन्यासी से इन्होंने दीक्षा लेकर के संन्यास ग्रहण किया। तब से दयानंद सरस्वती ना, इति नामना अंगीकृत अंगीकृतवान। इसके बाद तब से ही इन्होंने इन्हें दयानंद सरस्वती के नाम से जाना जाता है या दयानंद सरस्वती के नाम को इन्होंने धारण किया। इसके पूर्व इनका नाम क्या था? मूल शंकर नाम था। अगला देखिए, क्रमेण च मथुरा नगरात् तेभ्यः जनेभ्यः दंडी विरजानंद स्वामिनः पुण्यम यशः श्रावं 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 सप्त सप्तदश एकोनविंश शततमे वैक्रामदे असौ भागवतः श्रीकृष्णः जन्मभूमं मथुरा नगरीम अगच्छत। क्रम से मथुरा नगर के लोगों के द्वारा दंडी विरजानंद स्वामी के पूर्ण यश को सुन सुन करके सप्तदश एकोनविंशति अर्थात एकोनविंशति माने उन्नीस सौ सत्रह सत्रह विक्रम संवत में इन्होंने भगवत श्री कृष्ण के जन्मभूमि मथुरा नगरी को प्राप्त किया। अर्थात वह कहाँ पहुँच गए? वह विरजानंद सरस्वती से मिलने के लिए कहाँ चले गए? विरजानंद से मिलने के लिए मथुरा नगरी चले गए। तत्र गुरुकल्प वृक्षम वेद वेदांग प्रवीणम विलोचन विलोचनम अपि आगम लोचनम साधु स्वभावम गुरु विरजानंद अभ्यगच्छत। फिर उसके बाद तत्र माने वहाँ गुरुकल्प गुरुकल्प जो वेद वेदांगों में प्रवीण हैं, विलोचन अपि माने जिनके पास नेत्र नहीं है, नेत्रहीन होते हुए भी आगम लोचनम माने भविष्य को जानने वाले, साधु स्वभावम सज्जन स्वभाव वाले गुरु गुरु विरजानंदम अगच्छत, गुरु विरजानंद के पास पहुँचे, भक्त्या प्रणम्य च, और उन्होंने उन्हें भक्ति से प्रणाम किया। और विद्या अध्ययन से औत्सुक्त्यम निवेदयम, और विद्या अध्ययन की उत्सुकता का निवेदन उनसे किया, माने वो इनसे और विद्या ग्रहण करना चाहते थे। फिर उसके बाद गुरु विरजानंदो अपि कुशाग्र बुद्धि एवं दयानंदम त्रीण वर्षण यावत पाणिने अष्टाध्यायी अष्टाध्यायी मान्यानि च शास्त्राणि अध्याप, अध्यापयामासः। गुरु विरजानंद भी इन, इस कुशाग्र बुद्धि दयानंद को तीन वर्षों तक पाणिनि के अष्टाध्यायी और अन्य शास्त्रों का अध्यापन कार्य मैंने अध्ययन की कराया, मैंने इन्हें उसकी शिक्षा दी। समाप्त विद्या दयानंद परमया श्रद्धा गुरुम अवदत। विद्या समाप्त होने पर दयानंद ने अपने गुरु से श्रद्धा पूर्वक बोला, भगवान अहम अकिंचतया, मैं अकिंचन हूँ। अकिंचन कहा जाता है कि मेरे पास कुछ भी नहीं है। तनु नोभ्याम सम केवलम लवंग जातकम एकम आ, समा समानीतम अस्मि। मैं अकिंचन हूँ, मेरे पास कुछ नहीं है, इसलिए मैं एक केवल लवंग का फूल लेकर आपके पास आया हूँ। अनु अनुगृहीतास भवान अंगीकृत, इस फूल को आप, इस लौंग को आप धारण करके मुझे अनुग्रहित करिए। मदीयाम गुरुदक्षिणाम, यही मेरी गुरुदक्षिणा है। माने गुरु को, गुरु से ज्ञान लेने के बदले गुरुदक्षिणा देना था, तो उन्होंने क्या कहा कि मैं इस समय बहुत अकिंचन हूँ, मैं बहुत गरीब हूँ, मेरे पास कुछ नहीं है, इसलिए मेरे इस लौंग के फूल को प्राप्त करके मुझे अनुग्रहित करिए और यही मेरी गुरुदक्षिणा है। फिर उसके बाद प्रीतः गुरुम गुरुमस्त भाषणम सौम्य, प्रेम से गुरु ने बोला, हे सौम्य, विदित वेद तव्यो असि, तुम संपूर्ण वेद और वेदांगों में को जान चुके हो, माने प्रवीण हो चुके हो। नास्ति किमपि अविदितम तव, तुम्हारे लिए कुछ भी ऐसा नहीं है जिसके बारे में तुम नहीं जानते हो। अद्य अदत्वे अस्माकं देशः अज्ञानांधकारे निमग्नो वर्तते, और आज हमारा देश अज्ञान के अंधकार में डूबा हुआ है। नार्यः अनाद्रियन्ते, नारियों का अनादर होता है। शूद्राश तिरस्कृत तिरस्कृत्यन्ते, और शूद्रों का तिरस्कार होता है। अज्ञानिनः पाखंडिनः च पूज्यन्ते, और अज्ञानी पाखंडियों की पूजा की जा रही है। वेद सुयो दयामंतरा अज्ञान अंधकारम न गमिष्यति, और वेद के सूर्य के उदय हुए बिना अज्ञान का अंधकार कभी भी यहाँ से नहीं जाएगा, माने समाप्त नहीं होगा। स्वतयस्तु, तुम्हारा कल्याण हो, सतयस्तु ते, तुम्हारा कल्याण हो। उन्मयन पतितान, उन पतितों माने गिरे हुए का उद्धार करो। समुद्धर स्त्री जाति, संपूर्ण स्त्री जाति का उद्धार करो। खंड पाखंडम, पाखंडों का खंडन करो, जो पाखंड फैले हुए हैं उसे समाप्त करो। इत्यमेव मे अभिलाषः, यही मेरी अभिलाषा मने इच्छा है। एवमेव च मे गुरुदक्षिणा, और यही मेरी, मेरे लिए तुम्हारी गुरुदक्षिणा है।
उसके बाद गुरुणा एवं आज्ञा, गुरु के इस प्रकार आज्ञा को लेकर महर्षि दयानंद महर्षि दयानंद ने एक देशवासिनों जनान उद्धर्तुम, इस देशवासियों लो, वासी लोगों के उद्धार के लिए कर्म क्षेत्रे अवातरत, कर्म क्षेत्र में उतरे। सर्वप्रथम हरिद्वारे कुंभ पर्वणि भागीरथ तटे पाखंड खंडनी पताका संस्थापयत। सबसे पहले हरिद्वार में कुंभ के पर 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 भागीरथी तटे, माने गंगा के तट पर पाखंड खंडनी पताका संस्थापयत, पाखंड को समाप्त करने वाली पताका की स्थापना किया। ततस्य हिमाद्रि गत्वा, तब हिमालय में जा करके त्रीणि वर्षाणि यावत् तपः अपत्यत अतप्यत, तीन वर्षों तक वहां हिमालय में जाकर के उन्होंने तपस्या किया। तदनंतरम अयम प्रतिपादितवान ऋग यजुर साम वेदो वेदा नित्या ईश्वर कर्तिकाश्च। फिर उसके बाद ऋग यजुर्वेद साम वेद माने चारों वेदों का नित्य अध्ययन करने के बाद नित्या ईश्वरम कर्तुम काश्च ब्राह्मणा क्षत्रिय वैश्य शूद्राणाम गुण कर्म स्वभावे विभाग न तो जन्मना। फिर इन्होंने निश्चय किया कि माने ईश्वर के द्वारा यह बनाया गया है कि ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र केवल गुण कर्म स्वभाव से बटे हुए हैं, न तो जन्मना, जन्म के आधार पर इनका विभाजन नहीं है। चत्वार एव आश्रमाः, केवल चार ही आश्रम हैं। ईश्वर एक एव, ईश्वर एक ही है। ब्रह्म पितृ देव तिथि बलि वैश्य देवा पंच महायज्ञ, ब्रह्म पितृ देव तिथि बलि वैश्य आदि यह पंच महायज्ञ हैं जो नित्य करणीय, जिसे नित्य करनी चाहिए। स्त्री सुदो वेद वेद्यम नाधीयताम अस्य वाक्यस्य असारतां प्रतिपाद्य प्रतिपाद्य, स्त्री और शूद्रों को वेद का अधिकार नहीं है, इस वाक्य को समाप्त करते हुए सर्वेषां वेद अध्या अध्या अध्ययना अधिकारम व्यवस्थापयत, सभी को वेद का अधिकार है, इस चीज की व्यवस्था इन्होंने की। एवमयं पाखंडो उन्मूलनाय, इस प्रकार के पाखंडों का उन्मूलन करने के लिए इन्होंने वैदिक धर्म संस्थापना नाय च सर्वत्र भ्रमति स्म, वैदिक धर्म की स्थापना के लिए इन्होंने चारों तरफ घूमा, मने चारों तरफ घूमे। एव आर्य ज्ञान महादीपो देवो महा दयानंदः यावत् जीवनम देश उद्धार देश जाति उद्धाराय प्र, प्रयतमानः तदर्थ स्वजीवनम दत्तवान। इस प्रकार ज्ञान महादीप देव दयानंद जो थे अपने जीवन भर, यावत जीवन माने आजीवन, जीवन भर देश के उद्धार के लिए प्रयत्मान प्रयत्न करते रहे, तदर्थ स्वजीवनम दत्तवान, माने ऐसा करते करते उन्होंने अपने जीवन को समर्पित कर दिया। पर मुक्त मुक्त अच्छा अध्ययन गतः, और ये मुक्ति को प्राप्त हुए। एवं अस्य महर्षे जीवनम नून अनुकरणीय अनुकरणीयम अस्ति। इस प्रकार से इन महर्षि का जीवन निश्चित रूप से अनुकरणीय है। यह पाठ समाप्त हुआ। ये साहित्यिक हिंदी वालों के लिए है और इसमें से क्रमशः पहले पाठ पहले पैराग्राफ का सौराष्ट्र प्रांते से लेकर के प्रसिद्धो अभूत तक का अनुवाद करना है। फिर अंत में इधर गुरुड़ा एवं अज्ञा अज्ञाप्य महर्षि दयानंद यहाँ से लेकर के भ्रमति अस्मा यहाँ तक दो पैराग्राफ का अर्थ अपनी कॉपी में आप लिखेंगे। और प्रश्नोत्तर इसमें जो अभ्यास प्रश्न दिया गया है, अभ्यास प्रश्न कम से कम पांच प्रश्नों का उत्तर आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। धन्यवाद।